Hello everyone, welcome to the GK Zone. तो गाइस कल हमने जो है सेट नंबर फाइव, जो उड़ान पब्लिकेशन का पेपर टू का फाइव सेट नंबर फाइव हमने कंप्लीट नहीं किया था कल। पचास सॉरी फिफ्टी नाइन क्वेश्चन तक हमने कंप्लीट कर लिया था। आज हम सिक्सटी से लेकर हंड्रेड तक कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न और इस टेस्ट सीरीज का साठवां नंबर सवाल है, झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण <coughs> सॉरी झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार खनन के राजस्व की प्राप्ति की दृष्टि से खनन से प्राप्त खनन से राजस्व प्राप्ति की दृष्टि से इनमें से किस जिला खनन कार्यालय का राज्य में दूसरा स्थान है? इसका आंसर हो जाएगा बोकारो जिला। आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार राज्य में खनन से राजस्व प्राप्ति की दृष्टि में प्रथम तीन जिले क्रमशः है धनबाद, चाईबासा और चतरा। तो इसका आंसर दिया हुआ ऑप्शन नंबर बी। और तो आप सभी ने कहा था कि एक्सप्लेनेशन भी मैं रीड कर दूं, तो मैं पढ़कर सुना देती हूँ। झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार राज्य में खनन खनन से राजस्व प्राप्ति की दृष्टि से प्रथम तीन जिला खनन कार्यालयों का क्रम है धनबाद, चाईबासा, चतरा। नेक्स्ट है, झारखंड के पुनर्स्थापना एवं पुनर्वास नीति के अंतर्गत किसी भी प्रभावित क्षेत्र का सर्वेक्षण उसकी घोषणा की तारीख से कितने दिनों के भीतर पूरा किया जाना अनिवार्य है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, साठ दिनों के अंदर। झारखंड के पुनर्वास एवं पुनर्स्थापना नीति के अंतर्गत किसी प्रभावित क्षेत्र का सर्वेक्षण करने की घोषणा के साठ दिन के भीतर सर्वेक्षण कार्य पूरा कर लिया जाना चाहिए। सिक्सटी सेकेंड है, झारखंड की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा कब हुई थी? इसका आंसर हो जाएगा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अगस्त 2001। राज्य में औद्योगिक विकास की प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से झारखंड की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा ग्यारह अगस्त 2001 ईस्वी को की गई थी, जिसका क्रियान्वयन पांच वर्षों तक करने का लक्ष्य रखा गया था। नेक्स्ट है सिक्सटी थ्री नंबर है, झारखंड मद्य निषेध नीति 2016 के तहत कितने प्रतिशत अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या वाले ग्राम पंचायतों में शराब दुकान खोलना प्रतिबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। झारखंड मद्य निषेध नीति 2016 के तहत 50 प्रतिशत अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या वाले ग्राम पंचायतों में शराब दुकान खोलना प्रतिबंधित है। नेक्स्ट है चौसठवां, झारखंड खाद्य प्रसंस्करण उद्योग नीति 2015 के अंतर्गत राज्य के किस जिले में टमाटर के बृहद उत्पादन हेतु टमाटर प्रसंस्करण इकाई की स्थापना का प्रस्ताव किया गया था? इसका आंसर हो जाएगा option number C, Latehar. Jharkhand खाद्य प्रसंस्करण उद्योग नीति 2015 के अंतर्गत राज्य के लातेहार जिले में टमाटर के बृहद उत्पादन हेतु टमाटर प्रसंस्करण इकाई की स्थापना का प्रस्ताव किया गया है। नेक्स्ट है पैंसठवां नंबर सवाल है, झारखंड राज्य में जिला स्तर पर प्रत्यार्पण करने वाले उग्रवादियों के लिए गठित पुनर्वास समिति का अध्यक्ष कौन होगा? इसका आंसर हो जाएगा जिला दंडाधिकारी या उपायुक्त।
तो ईज ऑफ, इसका पैंसठ का एक्सप्लेनेशन पढ़ देती हूँ मैं। झारखंड राज्य में जिला स्तर पर प्रत्यर्पण करने वाले उग्रवादियों के लिए गठित पुनर्वास समिति का अध्यक्ष जिला दंडाधिकारी या उपायुक्त होता है। नेक्स्ट छियासठवां, ease of doing business report 2019 की रैंकिंग में झारखंड का कौन सा स्थान है? इसका आंसर हो जाएगा पांचवा स्थान। झारखंड झारखंड राज्य में जिला स्तर पर छियासठवां है। Ease of doing, ease of doing business report 2019 अर्थात राज्य व्यापार सुधार एक्शन रिपोर्ट में झारखंड को पांचवा स्थान तथा आंध्र प्रदेश को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट है छियासठवां, सड़सठवां, एचईसी के संदर्भ में असत्य कथन कौन सा है? एचईसी के संदर्भ में असत्य कथन कौन सा है? पहला, एचईसी की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में हुई, तो पहला ही गलत है। दूसरा, यह रूस के सहयोग से स्थापित किया गया है, यह चेकोस्लोवाकिया, चेकोस्लोवाकिया के सहयोग से, तो ये दोनों के सहयोग से स्थापित हुआ है। यह भारत के प्रथम भारी इंजीनियरिंग उद्योग है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, ये गलत है। इसका आंसर क्या होगा? 1958 में इसकी स्थापना हुई है तथा उन्नीस सौ चौसठ में यहाँ से उत्पादन प्रारंभ हुआ है। इसकी स्थापना रूस और चेकोस्लोवाकिया दोनों की सहायता से की गई है और ये भारत का पहला भारी इंजीनियरिंग उद्योग है। 68 है, एशिया का सबसे बड़ा विस्फोटक कारखाना कौन सा है? इसका आंसर हो जाएगा गोमिया। एशिया का सबसे बड़ा विस्फोटक कारखाना गोमिया बोकारो जिला में है। सिक्सटी नाइन्थ नंबर सवाल है, झारखंड खाद्य प्रसंस्करण उद्योग नीति 2015 के अंतर्गत राज्य के किस जिले में टमाटर के बृहद उत्पादन हेतु टमाटर प्रसंस्करण इकाई की स्थापना का प्रस्ताव किया गया था? तो ये रिपीटेड क्वेश्चन है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C Latehar. Next है सत्तरवां नंबर सवाल, झारखंड निम्नलिखित में से विचार कीजिए। झारखंड के निम्न स्थानों पर विचार करना है, झींक पानी, खलारी, डेमोटांड़ और जपला। इनमें से कौन सा सीमेंट उद्योग हेतु प्रसिद्ध है? तो सीमेंट उद्योग के लिए कौन कौन से स्थान प्रसिद्ध है? ये चारों स्थान प्रसिद्ध है, झींक पानी, खलारी, डोमोटांड़ और जपला। झींक पानी कहाँ पे है? पश्चिमी सिंहभूम में, खलारी रांची जिला में, डोमोटांड़ जो है हजारीबाग में और जपला पलामू में। चारों जो है सीमेंट उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। एक बार और मैं रिपीट कर देती हूँ, झींक पानी पश्चिमी सिंहभूम, खलारी रांची, डेमोटांड़ हजारीबाग और जपला पलामू जिले में है। नेक्स्ट देखते हैं इकहत्तरवां नंबर सवाल, इंडो असाई ग्लास फैक्ट्री कहाँ है और यह किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया है? तो ये भुरकुंडा में है और ये जापान के सहयोग से स्थापित किया गया है। Indo Asahi glass factory Bhurkunda में है तथा एक निजी क्षेत्र, क्षेत्र की कंपनी है जो जापान के सहयोग से स्थापित की गई है। बहत्तरवां है, मुख्यमंत्री शहीद ग्राम विकास योजना के तहत राज्य के कि, कुल कितने गांवों का चयन किया गया है? तो राज्य के कुल तीस गांवों का चयन किया गया है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी। मुख्यमंत्री शहीद ग्राम विकास योजना की शुरुआत अठारह दिसंबर, 18 दिसंबर सन 2017 को बिरसा मुंडा के गांव उलिहातू खूंटी से की गई है। इस योजना के तहत राज्य के 30 शहीदों के गांवों में विकास का, विकास से संबंधित सभी सुविधाओं को उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा गया है। नेक्स्ट है तिहत्तरवां नंबर सवाल, घर के दरवाजे पर बेटी का नेम प्लेट लगाकर घरों को बेटियों के नाम से पहचान दिलाने की योजना का क्या नाम था? ये रघुवर सरकार के शासनकाल में आया था। ये योजना है मेरी बेटी मेरी पहचान। इसका एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं। घर के दरवाजे पर बेटी का नेम प्लेट लगाकर घरों को बेटियों के नाम से पहचान दिलाने की योजना का नाम है मेरी बेटी मेरी पहचान योजना। चौहत्तरवा है, झारखंड की महिलाओं को स्वावलंबी बनाने हेतु तेजस्विनी योजना की शुरुआत कब की गई थी? तेजस्विनी योजना की शुरुआत सन 2017 में की गई थी। तेजस्विनी योजना की शुरुआत कब की गई थी? महिला दिवस 8 मार्च 2017 को की गई थी। इस योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? महिलाओं को स्वावलंबी बनाना। नेक्स्ट है, पचहत्तरवां नंबर सवाल है, लॉकडाउन के मद्देनजर झारखंड सरकार द्वारा झारखंड मुख्यमंत्री श्रमिक योजना प्रारंभ की गई थी, जिसके लाभार्थी को रोजगार दिया जाएगा। तो ऑप्शंस पढ़ते हैं, प्रति परिवार न्यूनतम 100 दिन प्रतिवर्ष, प्रति लाभार्थी न्यूनतम 100 दिवस प्रतिवर्ष, प्रति परिवार अधिकतम 100 दिवस प्रतिवर्ष और प्रति लाभार्थी अधिकतम 100 दिन प्रतिवर्ष। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, 75 का आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्रति लाभार्थी न्यूनतम 100 दिन प्रतिवर्ष। लॉकडाउन में झारखंड मुख्यमंत्री श्रमिक योजना के तहत प्रत्येक लाभार्थी को न्यूनतम 100 दिन का वार्षिक रोजगार दिया जाएगा, जिसके लिए ऑनलाइन आवेदन का प्रावधान है। नेक्स्ट है छिहत्तरवां नंबर सवाल, वर्तमान मंत्रिमंडल में खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामलों के मंत्री कौन है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? श्री रामेश्वर उरांव। वर्तमान हेमंत सरकार की बात हो रही है, अभी तो सारा बदल चुका है, हालांकि सारे नहीं बदले हैं, कुछ कुछ बदले हैं, बाकी सब पहले का ही है, तो उस पर भी मैं एक वीडियो बना दूंगी आपके लिए। वर्तमान हेमंत सरकार मंत्रिमंडल में श्री रामेश्वर उरांव खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले योजना सह वित्त तथा वाणिज्यिक मंत्रालय विभाग के मंत्री है, वाणिज्य कर विभाग के मंत्री है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अभी देखिए लेटेस्ट आंकड़े में देखा जाए तो अभी हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं, उनकी जगह चंपई सोरेन जो है मुख्यमंत्री बन गए हैं। तो चलिए देखते हैं सतहत्तरवां नंबर सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? पहला है देश का प्रथम एलिफेंट रिजर्व पूर्वी सिंहभूम में स्थापित है। दूसरा है केंद्र सरकार द्वारा हाथी को विरासत पशु घोषित किया गया है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दोनों कथन सत्य है। देश का पहला एलिफेंट रिजर्व पूर्वी सिंहभूम में स्थापित किया गया था और केंद्र सरकार द्वारा हाथी को विरासत पशु भी घोषित किया गया है। एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं, देश का पहला एलिफेंट रिजर्व पूर्वी सिंहभूम में स्थापित किया गया है तथा केंद्र सरकार द्वारा हाथी को विरासत पशु घोषित किया गया है। चलिए आगे देखते हैं, 78 नंबर सवाल है, वैसा वन जिसमें पशु चारण और लकड़ी काटने का पूर्णतः प्रतिबंध हो उसे क्या कहेंगे? तो उसे कहेंगे रक्षित वन। अठहत्तर नंबर का आंसर है ए, जिस वन में पशु चारण तथा लकड़ी काटने पर प्रतिबंध हो उसे रक्षित वन कहा जाता है। झारखंड में यह कुल वन का लगभग 19% तथा इसका विस्तार राज्य के पोरहाट और कोल्हान क्षेत्र में है। नेक्स्ट है सेवेंटी नाइन्थ, बेतला पार्क झारखंड का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है। बेतला का विस्तृत रूप क्या है? बेतला का विस्तृत रूप क्या होगा? बेतला का हो जाएगा बाइसन एलिफेंट, बी से बाइसन, ई से एलिफेंट, टी से टाइगर हो जाएगा। और देखिए यहाँ कंफ्यूज करने के लिए दिया है, लेकिन इतना याद रखिए एक्सिस एक्सिस लास्ट में है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
बाइसन, एलिफेंट, टाइगर, लियोपार्ड और एक्सिस एक्सिस। तो देखिए लायन तो है ही नहीं झारखंड में, तो ये तो ऐसे ही एलिमिनेट कर दीजिएगा आप। अब मैं चलिए एक्सप्लेनेशन पढ़ के सुना देती हूँ। झारखंड का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान बेतला है, जिसकी स्थापना 1986 ईस्वी में की गई थी। यह लातेहार जिला में है और बेतला का विस्तृत रूप है बाइसन, एलिफेंट, टाइगर, लियोपार्ड और एक्सिस एक्सिस। अस्सी नंबर सवाल है, झारखंड जैव विविधता बोर्ड का गठन कब किया गया था? झारखंड जैव विविधता बोर्ड का गठन सन 2007 में किया गया था। झारखंड जैव विविधता बोर्ड का गठन कब हुआ था? 20 दिसंबर सन 2007 को किया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य है राज्य में जैव विविधता का संरक्षण करना, इसके घटकों का सतत उपयोग सुनिश्चित करना और तथा इसके लाभों का उचित व समान वितरण सुनिश्चित करना। नेक्स्ट है 81 नंबर सवाल, संरक्षित वनों के संदर्भ में निम्नलिखित में से सॉरी संरक्षित वनों के अंतर्गत किस प्रकार के वनों को शामिल किया जाता है? तो चलिए नीचे से ऊपर कर लेते हैं। पहला ऑप्शन है यहाँ सभी प्रकार की गतिविधियों पर प्रतिबंध होता है। यहाँ सरकारी अनुमति के तहत सीमित गतिविधियों का संचालन संचालन की अनुमति होती है। यहाँ पशुचारण की अनुमति होती है। यहाँ किसी भी प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं होता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सबसे पहले तो इसका सबसे पहले आंसर देखते हैं। पहला देखिए, संरक्षित वन बोला जा रहा है। ओहो, संरक्षित वन में यहाँ सभी प्रकार की गतिविधियां प्रतिबंधित होती है, नहीं ये आरक्षित में होती है। यहाँ सरकारी अनुमति के तहत सीमित गतिविधियों का संचालन करने की अनुमति है। जी हाँ, यहाँ पशुचारण की अनुमति होती है। यहाँ किसी प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं है, ये नहीं है। देखिए यहाँ सरकारी अनुमति ली जाती है, यानी कि सीमित प्रतिबंध तो है ही। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दो और तीन। वैसे वन क्षेत्र जहाँ कुछ प्रतिबंधों के साथ साथ सीमित गतिविधियों को संचालित करने की अनुमति प्राप्त होती है, उसे हम संरक्षित वन कह, कहते हैं। झारखंड में झारखंड राज्य में कुल वन का लगभग 81.28 81.28 परसेंट वन क्षेत्र संरक्षित वनों के अंतर्गत आता है और आरक्षित का अभी हमने पिछले क्वेश्चन में ही देखा है। 82 नंबर सवाल है, वर्ष 2013 में झारखंड राज्य में प्रारंभ भारतीय कृषि में जलवायु परिवर्तन पर नॉलेज नेटवर्क परियोजना की अवधि क्या है? इसका आंसर हो जाएगा 2013 से 17। सी सी के एन आई ए परियोजना की शुरुआत 2013 में झारखंड, महाराष्ट्र व उड़ीसा राज्य में की गई थी। इसकी अवधि 2013 से 17 थी। इसका प्रमुख उद्देश्य इनोवेशन, सूचना एवं संचार तकनीकी आधारित प्लेटफॉर्म का प्रयोग करते हुए कृषि मंत्रालय के साथ सहयोग करना था। नेक्स्ट है 83 नंबर सवाल, राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम 2019 के अनुसार झारखंड के किस जिले के लिए सिटी एयर एक्शन प्लान तैयार किया गया? तो सिटी एयर एक्शन प्लान की तैयारी जो है धनबाद के लिए की गई। 83 का आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट 84, झारखंड हरित ऊर्जा उपकर विधेयक 2021 के तहत निजी बिजली कंपनियों को कितनी राशि प्रति यूनिट हरित सेस देने का प्रावधान किया गया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 84 का आंसर हो जाएगा 15 पैसे प्रति यूनिट। झारखंड हरित ऊर्जा उपकर विधेयक 2021 के तहत निजी बिजली कंपनियों को 15 पैसे प्रति यूनिट हरित सेस देने का प्रावधान किया गया है।
जिस निजी बिजली कंपनी में झारखंड का हिस्सा इक्यावन परसेंट से अधिक है उसमें शेष का यह नियम लागू नहीं होगा। एटी फिफ्थ नंबर सवाल है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला है पालकोट अभयारण्य गुमला जिले में है, ईचागढ़ पक्षी विहार मतलब विहार बोकारो में है गलत, तेनुघाट पक्षी विहार बोकारो में है सही, तोपचाची अभयारण्य में हरी पहाड़ी नामक झील है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पहला, तीसरा और चौथा सही है, दूसरा कथन बिल्कुल गलत है। तो इसका जो ईचागढ़ पक्षी विहार जो है सरायकेला खरसावां जिले में है, जबकि अन्य कथन जो है सत्य है। एटी सिक्स है, झारखंड झारखंड सरकार द्वारा विभिन्न शहरों में निर्मित कराए जा रहे मनोरंजन पार्क का उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य क्या है? पर्यावरण संरक्षण के प्रति जागरूकता का प्रसार करना, संरक्षण के प्रति जागरूकता का प्रसार करना। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए। सतासी का है, झारखंड राज्य के शहरी क्षेत्रों में स्थित पार्कों के प्रबंधन हेतु निम्नलिखित में से किसका गठन किया गया है? तो पार्कों के प्रबंधन के लिए झार पार्क का गठन किया गया है। झारखंड राज्य के शहरी क्षेत्रों में स्थित पार्कों का प्रबंधन हेतु झार, झार पार्क का गठन किया गया है। नेक्स्ट है, भारत के पंद्रह कृषि जलवायु प्रदेशों में से झारखंड राज्य में कितने जलवायु प्रदेश है? इसका आंसर हो जाएगा तीन। भारत में कुल पंद्रह कृषि जलवायु प्रदेशों में से झारखंड राज्य में तीन जलवायु प्रदेश है। कौन कौन सा? मध्य व उत्तरी पूर्वी पठारी उप कृषि जलवायु प्रदेश, दूसरा है पश्चिमी पठारी उप कृषि जलवायु प्रदेश और तीसरा है दक्षिण पूर्वी पठारी उप कृषि जलवायु प्रदेश। एटी नाइन्थ नंबर सवाल है, राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की, एक सेकेंड, तो गाइस एटी नाइन्थ नंबर सवाल देखते हैं, राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की राज्य कार्यकारिणी समिति का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? इसका आंसर मैंने बता दिया था, राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का मुख्य कार्यकारी पदाधिकारी अधिकारी। तो ये एक्सप्लेनेशन भी पढ़ देती हूँ मैं। आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की धारा 14 क्लॉज 4 के अनुसार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का मुख्य कार्यकारी अधिकारी राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की राज्य कार्यकारिणी समिति का पदेन अध्यक्ष होगा। ज्ञात हो कि इस अधिनियम की धारा 20 क्लॉज 2 सब क्लॉज क के अनुसार राज्य का मुख्य सचिव ही राज्य कार्यकारिणी समिति का पदेन अध्यक्ष होता है। नब्बे नंबर सवाल देखते हैं, झारखंड के निम्नलिखित में से कौन से जिले भूकंप की दृष्टि से संवेदनशील, सर्वाधिक संवेदनशील है? तो ये हमने जो है पिछले बार भी किया है, साहिबगंज और गोड्डा। साहिबगंज और गोड्डा जो है जोन चार के अंतर्गत आते हैं और झारखंड में कितने जोन हैं? जोन दो, तीन और चार पाए जाते हैं, जिसमें से ये दो, सात और पंद्रह। तो पिछली बार शायद मैंने जो है गलती से गलत बता दिया था, तो किसी ने सुधार किया, तो मैं उन्हें thank you करना चाहूंगी। झारखंड का साहिबगंज और गोड्डा जिला भूकंप की दृष्टि से सर्वाधिक संवेदनशील है। दोनों जिले जो है जोन चार के अंतर्गत आते हैं। 91 नंबर सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? पहला, झारखंड उच्च भूकंप जोखिम वाला राज्य है, पहला ही गलत है। दूसरा है, झारखंड के जंगलों में आग लगने का प्रमुख कारण लकड़ी व महुआ संग्रहण के दौरान आग लग, आग जलाना है, तो ये सही है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? केवल बी, केवल बी सही है। झारखंड के जंगलों में आम लगने, आग लगने का मुख्य कारण लकड़ी व महुआ संग्रहण के दौरान आग जलाना है। झारखंड न्यून भूकंप संवेदी राज्य है। ज्ञात हो कि भूकंप की दृष्टि से झारखंड जोन दो, तीन और चार में आता है।
नाइन्टी सेकेंड नंबर सवाल है, इनमें से किसके आलोक में आपदा प्रबंधन ज्ञान सह सूचना प्रदर्शन केंद्र की स्थापना की गई है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम। खनन दुर्घटना से बचाव हेतु मजदूरों को पर्याप्त प्रशिक्षण देने के साथ साथ दुर्घटना से पूर्व ही बचाव हेतु राहत तैयारी करना आवश्यक है। नेक्स्ट है 93 नंबर सवाल, जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का अधिवेशन आयोजित किया जाता है, तो कहाँ आयोजित किया जाता है, मतलब कब किया जाता है? इसका आंसर क्या हो जाएगा? आवश्यकता अनुसार। तो पढ़ती में एक्सप्लेनेशन, आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की धारा 27 के अनुसार जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का अधिवेशन जब कभी भी आवश्यक हो ऐसे समय व स्थान पर होगा जिसके, जिसे अध्यक्ष ठीक समझे। मतलब इसका माह में एक बार जरूरी नहीं है, छह माह में एक बार जरूरी नहीं है, वर्ष में एक बार जरूरी नहीं है, बल्कि जब आवश्यकता हो तब इसका अधिवेशन आयोजित होगा और ऐसा अध्यक्ष ठीक समझे उसके अनुसार। नेक्स्ट है, सतत विकास लक्ष्य के रैंकिंग में झारखंड का स्थान कौन सा है? इसका आंसर हो जाएगा सोलहवां। सतत विकास के रैंकिंग में पहला स्थान केरल को प्राप्त है। नेक्स्ट है नाइन्टी फिफ्थ नंबर सवाल, झारखंड के किस सांसद को सांसद रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विद्युत वरण महतो। झारखंड के जमशेदपुर के सांसद विद्युत वरण महतो को सांसद रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नाइन्टी सिक्स है, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया द्वारा ग्राहक संतुष्टि सर्वे में रांची स्थित बिरसा मुंडा एयरपोर्ट को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? इसका आंसर हो जाएगा दूसरा। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया द्वारा ग्राहक संतुष्टि सर्वे में झारखंड के रांची स्थित बिरसा मुंडा हवाई अड्डे को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है और इस सर्वे में पहला स्थान प्राप्त हुआ है उदयपुर एयरपोर्ट को, जो कि राजस्थान में। खेलो इंडिया राष्ट्रीय वुमेन आर्चरी चैंपियनशिप में किसने स्वर्ण पदक जीता है? इसका आंसर हो जाएगा दीप्ति कुमारी। खेलो इंडिया राष्ट्रीय वुमेन आर्चरी चैंपियनशिप का आयोजन हरियाणा के सोनीपत में किया गया था। इस, इस प्रतियोगिता में रांची की दीप्ति कुमारी ने स्वर्ण एवं जमशेदपुर की अंकिता ने रजत पदक जीता था। नेक्स्ट है 98, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा किसे पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया है? इसका आंसर हो जाएगा जामुन सिंह सोय। डॉक्टर जामुन सिंह सोय को हो साहित्य में उत्कृष्ट कार्य के लिए पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया है। डॉक्टर जामुन सिंह सोय कोल्हान विश्वविद्यालय में रीडर के पद पर सेवानिवृत्त है। नेक्स्ट है 99, झारखंड का सबसे प्रदूषित शहर किसे घोषित किया गया है? इसका आंसर हो जाएगा रामगढ़। झारखंड राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा जारी अपनी रिपोर्ट में रामगढ़, हजारीबाग एवं पाकुड़ को क्रमशः पहला, दूसरा और तीसरा स्थान प्राप्त है। रामगढ़, हजारीबाग और पाकुड़। नेक्स्ट है, झारखंड के राष्ट्रीय स्तर के सेवानिवृत्त खिलाड़ियों को मासिक मासिक वेतन कितना दिया जाएगा? तो इन्हें कितना मंथली पेंशन दिया जाएगा? दस हजार रुपए। तो आज का ये आखिरी प्रश्न था। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो एक्सप्लेनेशन सेक्शन में दिखा देती हूँ ताकि आप कुछ चीज़ें जो होती है लोगों को अपने मन की मर्जी की नहीं लगती है, तो उनके लिए है ये, देख लेना आप। तो गाइज अगले वीडियो मिलते हैं, धन्यवाद।